अभिनेता प्रदीप खड का स्टार अफ फिल्म प्रेंगी तीन 23 सितंबर को नेपाल समेट भारत के विभिंग शहरों में रिलीज होगी। भारत में भी फिल्म की रिलीज के बाद से भारतिय मीडिया ने प्रेंगी तीन को लेकर खबरें फैलाना शुरू कर दिया है। बॉलीवूड हंगामा ने अपने ओनलाइन में फिल्म के बारे में एक खबर लिखी है जिसमें कहा गया है कि पहले भारत मेपाल फिल्म प्रेंगी तीन फिल्म यूनिक ने एक रोमान चक पोस्टर जारी किया है और खबर में ट्रेलर का जिक्र किया गया है कि यह एक सितंबर क का सबसे बड़ा स्टार कहा है भारतिय निर्माता सुभाश काले ने कहा है कि भारतिय दर्शक फिल्म प्रेंगी तीन देखना चाहते हैं और मुवी टिकर खरीबने के बाद हौल में फिल्म का जादू देखना चाहते हैं असका दावा है कि उन्हें विश्वास है कि भारतिय दर्शक फिल्म देखेंगे क्योंकि फिल्म में भारतिय गायकों अंके तिवारी, पलक मुच्छल, देव मेगी, रहत फते अली खान, पवंधी प्राजन और अन्य की आवाजे हैं। अभिनेता प्रदीट भी इस बात से खुश है कि फिल्म भारत में रिलीज होगी, मुझे ऐसा लग रहा है कि यह मेरा नया जन्म है, नेपाली फिल्मों के 50 साल के लंबे इतिहास में पहली बार, यह मेरे लिए एक नई पहचान है क्योंकि मुझे नेपाली फिल्म उद्योग क प्रतिनिधित्व करने और एक नई दुनिया में प्रवेश करने का अबसर मिला है, अभिनेत्री क्रिस्टीना गुरूंग ने कहा है कि अपने करिया की पहली फिल्म के साथ बॉलिवूर के हॉल में पफॉर्म करने का मौका मिलना उनके लिए खुशी की बात है, यह मेरी कल् विश्य के लिए फिल्मों की दिशा तै करने के लिए जिम्मेदार महसूस करता हूँ, सुबास ने प्रसन्नता व्यक्त की नेपाली फिल्मे कुछ अच्छी फिल्मे बना रही है, उन्होंने उलेक किया है कि जहां भारतिय दर्शक दक्षिन की फिल्मों का खुले दिल से स् जवास है कि प्रेंगी 3 का भी उसी तरह स्वागत किया जाएगा, संतोष और दिवंगत निर्देशक चेतन गुरुंग द्वारा निर्देशित इस फिल्म में शिव श्रेष्ट, मात्से गुरुंग, सुनील थापा और मनीश राउद भी है, सुवास और संतोष के साथ सु जोशल मीडिया के जरिये फिल्म का टीजर जारी किया